तो चलिए आपके सामने एक क्वेश्चन भी है, इस क्वेश्चन को जल्दी से सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, देखिए कैसे सॉल्व कर पाएँगे। क्वेश्चन वैसा ही है जैसा अभी हमने ट्राई किया था। क्या है, from a point on the ground, ठीक है भैया, from a point on the ground the top of a tree is seen to have an angle of elevation 60 degree. ठीक है भैया, यहाँ पे एक पेड़ है, इसका जो टॉप है वो एलिवेशन आपको दिख रहा है 60 डिग्रीज, तो elevation can be seen as 60 degrees. ठीक है, the distance between the tree and the point is 50 metres, तो ये डिस्टेंस 50 मीटर्स दे रखा है। हाइट ऑफ द ट्री आपसे पूछा गया है, एच आपसे पूछा गया है। बिल्कुल सेम ऐसा सिमिलर क्वेश्चन है जो हमने अभी एग्जांपल में देखा था। क्या कर सकते हैं, टेन थीटा लगा सकते हैं। So tan theta can be written as h by 50, है ना, ट्रायंगल में टेन थीटा लगाना आता है। This is a triangle, this angle is 60 degree, h by 50 is tan theta. Tan 60, tan 60 and tan 60 is root 3, है ना, tan 60 root 3 होता है ना, into 50 equal to h। ये 50 इधर मल्टीप्लाई हो गया, यहाँ से आपको मिल गया ये, and root 3 is 1.732 into 50 is equal to h। तो आप चाहे तो आंसर 50 रूट 3 कर दीजिए या मल्टीप्लाई करके करेंगे इसको फाइनल आंसर, तो आपके पास आ जाएगा 86.6 metre. This is your final answer. आप 50 रूट 3 अगर करके आते हैं तो भी चल जाएगा, तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन है ये आपका एक हो गया। दूसरे मेथड पे आते हैं। दूसरा मेथड is पैरेलैक्स मेथड। आपने कभी ऐसा ध्यान दिया हो कि आप एक बहुत दूर की चीज को देख रहे हैं, अभी भी आप अगर किसी दूर की चीज को देख सकते हैं तो कोशिश कीजिए, बहुत दूर की चीज को देख रहे हैं, ठीक है। आप जब दोनों आँखें खोल के देख रहे हैं तो आपको चीज वो एक ही जगह पे दिख रही है, लेकिन आप जब उसको एक आँख बंद करके देखेंगे तो थोड़ी सी वो शिफ्ट हो गई, और वही अगर आप दूसरे आँख बंद करके देखेंगे तो थोड़ी सी और शिफ्ट हो गई, है ना। दूर की चीज पे पता चलेगा, पास में पता नहीं चलेगा। कोई दूर की चीज को देखिए, एक आँख बंद करके देखेंगे तो एक लोकेशन दिखेगी, दूसरी आँख बंद करके देखोगे तो लोकेशन थोड़ी सी उसकी चेंज हो जाएगी। इसे कहते हैं पैरेलैक्स मेथड। पैरेलैक्स मेथड क्या हो गया कि आपके अगर व्यू पोजीशंस चेंज होती हैं, मतलब आप जहाँ से देख रहे हो वो पोजीशन अगर चेंज होती है तो उसके साथ साथ जो सामने ऑब्जेक्ट है उसकी पोजीशन भी चेंज होती है। इस मेथड को यूज किया गया पैरेलैक्स मेथड में। कैसे किया देखते हैं।
वेरी लार्ज डिस्टेंसेस, जैसे कि distance of planet of star या अर्थ से जो भी अपने को डिस्टेंसेस देखनी है, वो मेजर की जाती है पैरेलैक्स मेथड से। Parallax is the name given to the apparent change in the position of an object with respect to the background when the object is seen from the two different positions. तो जब मैं पोजीशन की बात कर रहा हूँ तो आप हो सकता है कि अगर ऑब्जेक्ट बहुत दूर नहीं है, मतलब मैं सामने वाला पेड़ अगर देखना चाहूँ जो बहुत यहाँ से थोड़ा सा दूर है, तो उस पेड़ के लिए मैं जब आँखें एक आँख बंद करूँगा तो देखूँगा, फिर दूसरी आँख बंद करूँगा तो देखूँगा, मुझे थोड़ा सा उनमें वेरिएशन लगेगा। बट अगर मैं मून की बात कर रहा हूँ तो या और किसी और प्लेनेट की बात कर रहा हूँ तो मैं अपनी पोजीशन को चेंज करूँगा ऑन the earth. मान लीजिए मैं अभी यहाँ पे वापी में हूँ, एक पोजीशन पे देखा, फिर मैं यहाँ से दिल्ली चला गया, वहाँ से दूसरी पोजीशन से देखा। जो मेरी देखने की पोजीशन है उस पे चेंज करने की वजह से जो अपेरेंट चेंज मून की या जो दूसरे प्लेनेट की पोजीशन में आएगा, वो मेथड हम यहाँ पे यूज करेंगे, पैरेलैक्स मेथड। ठीक है, तो distance between two positions is called as basis. जो दो पोजीशन, जैसे अगर मैं सिर्फ यहाँ पे बैठ के एक पेड़ देखना चाह रहा हूँ तो मेरा ऑब्जेक्ट हो गया वो पेड़। पोजीशंस कौन सी होगी? मेरी दो आँखों के बीच के डिस्टेंस, क्योंकि अभी मैं एक आँख से देख रहा हूँ तो एक उसकी लोकेशन मुझे दिख रही है, दूसरी आँख से जब देखा तो मुझे उसकी लोकेशन दूसरी दिखी। मेरे दोनों आँखों के बीच की डिस्टेंस is the basis इस छोटे केस में। लेकिन अगर मैं बात कर रहा था किसी स्टार को देखने की, किसी स्टार को ऑब्जर्व करने की, तो वापी से दिल्ली ये जो पोजीशन है इसको बोलेंगे हम बेसिस। ठीक है, तो बेसिकली दो व्यू पोजीशंस के बीच के डिस्टेंस is basis. Diagram में दिखा रखा है, कंसिडर एनी लोकेशन ओ। ठीक है, मैं अपने यहाँ डायग्राम देख लेते हैं। ये एक लोकेशन है जो उसको मुझे ऑब्जर्व करना है। Let's say this is a star जिसको मुझे ऑब्जर्व करना है, तो ये एक पोजीशन है, let's say Delhi, आ, Vapi, और ये एक पोजीशन है दिल्ली। अगर ये ऑब्जेक्ट पास है तो ये मेरी लेफ्ट आई है, मेरी राइट I है। बात क्लियर है आपको दोनों? अब मैं यहाँ से देखता हूँ कि पोजीशन में क्या चेंज हो रहा है। पोजीशन चेक करूँगा मैं। जब मैंने इसको यहाँ से देखा तो उस पोजीशन ये देखी, लेकिन जब राइट I से देखा तो पोजीशन कुछ ऐसी दिखी, ये लाइन ऑफ साइट मुझे दिखी। तो इन दोनों लाइन ऑफ साइट का जो बीच का एंगल है वो है थीटा, और इस थीटा पे मैं बहुत इंटरेस्टेड हूँ। थीटा पे इंटरेस्टेड क्यों? क्योंकि जब मैंने लाइन ऑफ साइट ये वाली देखी, अगर ये डिस्टेंस मान लीजिए एक्स आती है तो दूसरी आँख से देखूँगा तब भी डिस्टेंस एक्स आएगी, क्योंकि ये डिस्टेंस काफी बड़ी है। इस बड़ी डिस्टेंस के करस्पॉन्डिंग ये और ये बहुत छोटी सी डिस्टेंस है। This B is very small distance corresponding to this X. मतलब अगर मैं यहाँ से बैठा हुआ एक दूर वाला पेड़ देख रहा हूँ तो उस पेड़ की मेरे से डिस्टेंस और मेरे दोनों आँखों के बीच के डिस्टेंस, बहुत वेरिएशन है इसमें। ये बहुत छोटी सी डिस्टेंस, ये बहुत बड़ी सी डिस्टेंस है। और ये डिस्टेंस इतनी बड़ी है कि मैं इस पॉइंट को अगर सेंटर मान के यहाँ से एक आर्क बनाऊँ, this is a radius, और मैं यहाँ से अगर एक आर्क बनाऊँ तो this arc length is approximately equal to this length B.
बहुत ज्यादा वेरिएशन नहीं आएगा क्योंकि ये एंगल थीटा बहुत छोटा है, इस आर्क लेंथ के करस्पॉन्डिंग ये बन जाएगा इस तरीके से। तो मैं यहाँ थीटा को लिख सकता हूँ सीधा सीधा b by x, arc length divided by radius, this will give me the theta. अगर मुझे बी पता है और मुझे थीटा पता है तो मैं एक्स कैन बी कैलकुलेटेड। मुझे ये एक्स ही तो चाहिए था, डिस्टेंस ऑफ दिस स्टार या this object from my position, ये एक्स मुझे मिल जाएगा। अगर मुझे बी पता है तो बी तो मुझे पता है मेरी दोनों आँखों के बीच के कितने डिस्टेंस है, या फिर वापी और दिल्ली के बीच की डिस्टेंस कितनी है ये तो मुझे पता है। थीटा मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ पोजीशंस पे, एक बार इस आँख से देखा, इस पर एक आँख से देखा, थीटा मुझे मिल गया। अगर थीटा पता चल गया, बी पता चल गया, तो एक्स तो पता चल ही जाएगा। तो ये पैरेलैक्स मेथड है जो यूज होता है फार ऑब्जेक्ट्स की डिस्टेंस को कैलकुलेट करने के लिए। कैसे कर सकते हैं, एक यहाँ पे डायग्राम में बता रखा है आपको। मून की डिस्टेंस अपन अर्थ से यहाँ पे कैलकुलेट करने वाले हैं। तो अपन ने क्या किया यहाँ पे, अर्थ, ये अर्थ है, अर्थ के दो सिरों पे अपन चले गए, एक इस पोजीशन पे, एक इस पोजीशन पे। तो जैसे मान लीजिए ग्लोब है ना, ग्लोब के दो अपोजिट पॉइंट्स आप उठा लीजिए, तो अपने उन दो जगह से ऑब्जर्वेशन लिया। तो ये डिस्टेंस मुझे पता है, this is the diameter of the earth, क्योंकि दो अपोजिट एंड से ग्लोब पे पूरा डायमीटर बनेगा, this is the diameter of the earth. तो मुझे ये तो पता चल गया दिस इज डायमीटर, मेरी अपनी दो पोजीशन के बीच की डिस्टेंस। मुझे एंगल पता करना है ये थीटा, तो मैं एंगल भी पता कर सकता हूँ। कैसे पता कर सकता हूँ, एक बार मैंने स्ट्रेट साइड देखी यहाँ पे, एक बार उस ऑब्जेक्ट को देखा, इन दोनों के बीच का एंगल मुझे मिल गया थीटा टू। ऐसे ही इस पोजीशन पे एक बार मैंने स्ट्रेट साइड देखी, एक बार मैंने इस ऑब्जेक्ट को देखा, मुझे ये एंगल पता चल गया थीटा वन। और यहाँ पे ध्यान से देखो तो इन दोनों से मिलके, क्योंकि ये angle is same as this theta, this angle is same as this theta two, and this half is same as this theta one, तो मुझे दोनों एंगल्स मिल जाएँगे, theta one plus theta two equal to theta. मुझे दोनों एंगल्स मिल गए, थीटा मिल गया, ये डिस्टेंस पता है। अब मैं आराम से अपना ये सेपरेशन निकाल सकता हूँ, डिस्टेंस निकाल सकता हूँ ट्रायंगल लॉ से। तो वो भी अपन ने जो फॉर्मूला यूज किया था अपन उसे आराम से यूज कर सकते हैं। तो ये मेथड्स हैं जिससे अपन बात करेंगे पैरेलैक्स मेथड की फार डिस्टेंस निकालने के लिए। तो चलिए यहाँ पे आपको क्वेश्चन पूछा गया है कि moon subtends at an angle 1 degree 55 minutes, अभी पढ़ा था ना, this is degree, this is minutes, 1 degree 55 minutes at the base line equal to the diameter of the earth. ये अर्थ हो गया, ये बेस लाइन हो गई, मतलब दो पोजीशंस यहाँ पे हैं, दिस इज डायमीटर, और यहाँ पे ये मून है, ये ऐसा एंगल बना रहा है, दिस एंगल इज 1 डिग्री 55 मिनट्स, ये आपको दे रखा है। What is the distance of the moon from the earth, और रेडियस ऑफ द अर्थ आपको यहाँ पे गिवन है। तो हो गया अपना क्वेश्चन। अपने को पता है कि ये लेंथ अगर x है तो ये आर्क की तरह बिहेव करेगा। Arc is equal to diameter, this angle is theta. हम लिख सकते हैं यहाँ पे arc is equal to distance x into theta, या फिर अपने को x चाहिए तो लिखा जा सकता है arc by theta. Arc is diameter of the earth, ये है रेडियस ऑफ द अर्थ, इसका double two into six point four into ten power six divide by theta. Theta अपने को यहाँ लिखना पड़ेगा रेडियंस में, क्योंकि एसआई यूनिट की बात हो रही है, एसआई यूनिट में अपन सब कुछ रेडियंस में लेके चलते हैं। तो पहले इसको रेडियन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। रेडियन में कन्वर्ट कैसे करेंगे? तो वन डिग्री फिफ्टी फाइव मिनट्स है, वन डिग्रीज में कितने मिनट्स होते हैं? सिक्सटी मिनट्स। तो ये टोटल कितने मिनट्स हो गए? Sixty minutes plus fifty five minutes, this is one one five minutes. Total one one five minutes यहाँ पे है, ठीक है। और आपने जो उस टाइम टेबल पढ़ी थी मिनट से रेडियन वाली, मैं इसको सीधा अभी यूज कर लेता हूँ यहाँ पे। तो आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, this one one five minutes multiplied by four point eight six, ये उस टेबल में था, into ten power minus six, इतना रेडियन से हो जाएगा। तो अब अपने को कंसिडर करना है, इसको अपन सॉल्व करेंगे। फाइनली जब सॉल्व करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा three point eight three into ten power eight metres. ये आपका फाइनल आंसर आ जाएगा। तो बेसिकली ध्यान क्या रखना है पैरेलैक्स मेथड में, दो पोजीशंस के बीच का separation, this is arc, object का आपकी पोजीशन से डिस्टेंस, दिस इज रेडियस जो आप देखना चाहते हैं, ये रेडियस हो गई, ये आर्क हो गई और ये एंगल हो गया, और हमें रिलेशन पता है। इस रिलेशन को यूज करना है, एंगल्स को हमेशा रेडियंस में रखना है, ये बात ध्यान रखिएगा, this angle is always in radians. अगर डिग्री में दे रखा है तो कन्वर्ट करेंगे रेडियंस में और उसको यूज करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरीके से क्वेश्चन किए जा सकते हैं। जो थर्ड मेथड आता है वो आता है रडार। रडार मेथड क्या है, इस बारे में बात कर लेते हैं जल्दी से। तो रडार काम करता है वेव्स पे। Radar is basically radio waves पे काम करता है। वेव्स वहाँ से आ, किसी एक, जैसे मान लीजिए ये एंटीना है, ये एंटीना वेव्स ट्रांसमिट कर रहा है हर तरफ, वेव्स ऐसे ट्रांसमिट कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर बीच में कोई ऑब्जेक्ट आ गया तो वेव्स क्या होंगी, वेव्स से टकरा के वापस आ जाएँगी। जब वेव्स टकरा के वापस आएँगी तो अपने को समझ में आएगा कि अच्छा यहाँ पे कोई ऑब्जेक्ट है और वो कितना दूर है। तो वेव को यहाँ से जाने में जितना टाइम लगा और वापस आने में जितना टाइम लगा, और अगर वेव की स्पीड मुझे पता है तो मैं ये डिस्टेंस बता सकता हूँ सीधा सीधा, क्योंकि स्पीड क्या होती है, distance travel by time taken. तो डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, स्पीड इनटू टाइम टेकन।
तो ये चीज अपने को यहाँ पे देखनी है। देखते हैं कैसे करते हैं। Stands for radio detection and ranging. Radar is radio detection and ranging, ऐसा इसमें है, ठीक है। तो रेडियो वेव्स ये यूज करते हैं। बहुत ज्यादा चिंता की बात नहीं है कि रेडियो वेव्स क्या है। ट्वेल्थ में आपका टॉपिक है पूरा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का, उसमें आप रेडियो वेव्स के बारे में भी बात करेंगे। बहुत जनरल बात में अगर बताऊँ तो आप जो रेडियो सुनते हैं, जो एफएम सुनते हैं, वो वेव्स जो काम आती हैं वो रेडियो वेव्स होती हैं। वो किस वजह से काम चल पा रहा है? रेडियो वेव्स की वजह से। सो रेडियो वेव्स यहाँ पे यूज करते हैं। Radar can be used to measure accurately the distance of a nearby planet such as Mars. इतना इसका डिस्टेंस आप देख सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। आपने देखा भी होगा कि रडार बहुत सारे इसमें यूज होते हैं, जैसे एरोप्लेन्स हो गए, फाइटिंग जेट्स हो गए, सबमरीन्स हो गए, शिप्स हो गए, ये सब लोग रडार यूज करते हैं। जैसे शिप है तो शिप में रडार क्या देख रहा है? वो लगातार नीचे वेव्स ट्रांसफर करा जा रहा है, ट्रांसमिट किया जा रहा है। अगर नीचे पानी में कोई एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो वेव्स वहाँ से टकरा के वापस आएँगी, तो तुरंत स्क्रीन पे दिखने लगेगा कि आगे एक ऑब्जेक्ट है। अब वो ऑब्जेक्ट से कितना खतरा है वो हम यहाँ पे बैठ के जज कर पाएँगे। तो रडार इस केस में बहुत काम आती है। तो डिस्टेंस बता पा रही है आराम से, पोजीशन बता पा रही है, उसकी शेप बता पा रही है। तरीका वही हो गया, ये इसका फॉर्मूला हो गया। Time interval T between the instances the radio waves are sent and received. T क्या है? ये टोटल टाइम डिफरेंस, यहाँ से रेडियो वेव गई और वापस आई, this total time is T. अपने को चाहिए डिस्टेंस, डिस्टेंस एक तरफा अपन देख सकते हैं सीधा सीधा। सो एक तरफा टाइम लगेगा टी बाई टू, तो velocity into T by two will give the distance. ये बड़ा आसान सा इसका एक तरीका है। इस पे बेस्ड क्वेश्चन है, जल्दी से देख लेते हैं। Radar signal is beamed towards the planet and its echo is received 7 minutes later. Echo मतलब टकरा के वापस आना। आप जब बोलते हैं तो आपको अपनी आवाज वापस सुनाई देती है ना, उसी को इको बोलते हैं। तो टकरा के वापस आप तक पहुँचा, उसे बोला इको। इस इको को आने में लगा 7 मिनट्स। मतलब आप सोचे कि ये अर्थ है, यहाँ से एक प्लेनेट है, इस प्लेनेट तक वेव्स भेजी और टकरा के वापस आई। इस टोटल प्रोसेस में आपको जो टाइम लगा वो लगा 7 minutes. If the distance between the planet and the earth is this, आपको डिस्टेंस ऑलरेडी दे रखी है, this distance d is 6.3 into ten to the power 10 meters. तो पूछा आपको calculate the speed of the signal, wave की स्पीड यहाँ पे आपको पूछ ली। बड़ा आसान सा बात हो गया है। तो क्या जाते हैं अपन, velocity is equal to distance by time. Distance कितना है 6.3 इंटू टेन टू पावर 10। टाइम, ये टोटल टाइम क्या है, जाके वापस आने का। डिस्टेंस एक तरफा डिस्टेंस अपन जब ले रहे हैं तो टाइम भी एक तरफ का ही लेना चाहिए, तभी आप सही आंसर बता पाएँगे। तो टाइम अपन लेंगे टी बाई टू, तो seven into sixty by two, sixty क्यों किया, सेकंड्स में कन्वर्ट किया, एसआई यूनिट में हमेशा अपने को लेना है, and the SI unit of time is seconds. ये डिस्टेंस आपने मीटर्स में लिया एसआई यूनिट, यहाँ भी आपने लिया सेकंड्स में एसआई यूनिट।
तो यहाँ से आपको वेलोसिटी मिल जाएगी इन मीटर पर सेकंड, वो आप सीधा सीधा यहाँ से बता सकते हैं। The answer is three into ten power eight, लगभग लगभग ये आपको आंसर मिल जाएगा three into ten power eight metres per second, जो कि लाइट की स्पीड भी होती है। तो ये सारी वेव्स जो चलती हैं वो लाइट की वेलोसिटी के साथ चलती हैं। रेडियो वेव्स हो गई, लाइट वेव्स तो है ही, एक्सरेज हो गई, गामा रेज हो गई, ऐसे जितने भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं वो सारी लाइट की स्पीड से चलती हैं। तो ठीक है, ये आपका आंसर भी यहाँ से मैच कर जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो ये सारे मेथड थे लेंथ को मेजर करने के। अब आपको एक कंपेरेटिव यहाँ पे एक चार्ट बना के दे रखा है ताकि आप कंपेयर कर पाए कि अलग-अलग डिस्टेंसेस या साइज क्या-क्या होती हैं। ठीक है, जैसे बाउंड्री ऑफ ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स, जो यूनिवर्स अभी तक अपन ने ऑब्जर्व किया है उसकी बाउंड्री अगर देखो तो ten power twenty six metres वो इतना दूर है। सोचो ये टेन पावर ट्वेंटी सिक्स एक डिस्टेंस का यूनिट आती है लाइट ईयर्स, आगे हम बात कर लेंगे उस बारे में। One light year, light year, light year का मतलब होता है कि distance travelled by light, distance travelled by light in one year, एक साल में कितना डिस्टेंस ट्रैवल करती है, ये कहलाता है one light year. This is a unit of distance, unit of length. ये ईयर देख के लगता है कि ये यूनिट ऑफ टाइम होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। This is a unit of length. और कैसे डिफाइन होता है कि एक ईयर में लाइट ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया, कैसे डिफाइन करोगे तो लाइट की वेलोसिटी होती है three into ten power eight, time कितना है एक साल, एक साल में कितने महीने बारह, एक महीने में कितने दिन, या अपन मान लेते हैं तीन सौ पैंसठ दिन सीधा सीधा, एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन, एक दिन में चौबीस घंटे, चौबीस घंटे हर घंटे में साठ मिनट और साठ सेकंड्स। ये जो डिस्टेंस मिलेगी ना, this distance is one light year. ये इतनी बड़ी डिस्टेंस है। और एक्चुअली हमें काम यही आती है, क्योंकि जब आप प्लेनेट्स के डिस्टेंस देखते हैं तो आप उनको मीटर किलोमीटर में नहीं बता सकते। मीटर किलोमीटर में तो हम यहाँ अर्थ की डिस्टेंसेस देख सकते हैं कि यहाँ से यहाँ तक कितने किलोमीटर हो जाएगा। प्लेनेट्स बहुत दूर हैं, तो उनके लिए बड़ी UNITS चाहिए। बड़ी units, light year is a big unit. और भी बड़ी UNITS हैं जो हम आगे आगे देख लेंगे। तो ऐसे कुछ कुछ कंपैरिजन आपको यहाँ पे दे रखे हैं, आप इनके बारे में पढ़ सकते हैं इस टेबल से, जस्ट एक आइडिया के लिए कि अच्छा क्या क्या उसमें चीजें देखी जा सकती हैं। जैसे radius of earth ten power seven के आसपास चलती है। ओके, कोई कुछ कहना चाह रहे? ठीक है, छोटी UNITS देखें, देखिए थिकनेस ऑफ अ पेपर कितनी होती है, ten power minus four metres के बराबर होती है। जैसे लाइट की वेवलेंथ माइनस सेवन तक जाती है। वायरस का टिपिकल साइज होता है टेन पावर माइनस एट तक होता है, कोरोना वायरस की जो आप बात कर रहे हैं यहाँ पे। डायमीटर ऑफ हाइड्रोजन एटम उससे भी छोटा है, एटॉमिक न्यूक्लियस, प्रोटॉन, ये सारी चीजें अब इसमें आप देख पाएंगे। कुछ प्रैक्टिकल UNITS जो अपन बात करते हैं, जैसे light year is practical unit, वैसे कुछ और UNITS भी हैं। एक यूनिट होती है फर्मी, फर्मी लिखी जाती है ten power minus fifteen metres को। जैसे एंगस्ट्रम, एंगस्ट्रम होती है ten power minus ten metres. ये एटम्स की साइज दिखाने के लिए, न्यूक्लियस की साइज दिखाने के लिए काम आती है। ऐसे नैनोमीटर्स हो गया, माइक्रोन हो गया, one micrometer ten power minus six metre, one light year जो मैं अभी आपको बता रहा था, इसकी ये वैल्यू है nine point four six seven into ten power fifteen metre. इससे एक यूनिट और आती है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, जो क्या है, distance of earth from the sun, इसे भी एक यूनिट बोलते हैं एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, जिसकी वैल्यू ये है। पारसेक, ये भी एक यूनिट है जिसकी वैल्यू ये होती है, ठीक है। तो ऐसी प्रैक्टिकल UNITS हैं कुछ जो काम ली जा सकती हैं। सिमिलरली लेंथ के बाद आता है MEASUREMENT OF MASS। वो मैंने आपको बताया था कि ये एक स्टैंडर्ड आपने बना रखा है, इस स्टैंडर्ड के हिसाब से अपन MEASUREMENT OF MASS करते हैं। इसे पढ़ लीजिएगा, बहुत ज्यादा इसमें कोई वैरायटी नहीं है। इलेक्ट्रॉन्स का मास आपको दे रखा है, आ, बड़े मासेज हैं उनके लिए क्या करेंगे, ऐसी छोटी-छोटी बातें हैं, आप पढ़ के इसको समझ सकते हैं, कोई खास बात इसमें नहीं मिलने वाली आपको। ओके, सिमिलरली यहाँ पे मास के रेंजेस दे रखी हैं, एक इलेक्ट्रॉन का मास कितना होगा, ऐसे एक सेल का मास कितना होगा, रेन ड्रॉप का मास, फिर फ्रूट्स, फिर ह्यूमन का मास, ऐसे अलग-अलग यहाँ पे आपको कंपेरेटिव स्टडी के लिए डिफरेंट डिफरेंट मासेस दे रखे हैं, इसे आप देख लीजिएगा एक बार। Chandrasekhar limit is the largest practical unit of mass, ये बात आपको ध्यान रखनी है। चंद्रशेखर हमारे जो, अ, साइंटिस्ट हुए थे, इंडियन साइंटिस्ट थे चंद्रशेखर, उन्होंने एक यूनिट दी थी Chandrasekhar limit C S L, this is the unit of mass, जो होता है 1.4 times mass of the sun. This is the largest practical unit of the mass. और जो smallest practical unit of time है वो होता है shake. This shake is ten to the power minus eight second. This is a practical unit. एक shake, this is a shake is ten to the power minus eight seconds. Okay, similarly time का MEASUREMENT, तीन बातें थी, लेंथ, मास और टाइम। लेंथ की हम बहुत डिटेल में बात कर चुके, मास सेकंड है, तीसरा है टाइम की बात। टाइम के बारे में भी कुछ कुछ ऐसी बातें हैं। ये एक ऑसिलेटर रखा हुआ है जिसके अंदर जो मैंने आपको बताया था कि डेफिनेशन कि लाइट कितने, आ, light one by three into ten power eight seconds में कितना डिस्टेंस ट्रैवल करती है, वो आपने एक मीटर बोला था। ऐसे टाइम के लिए भी एक स्टैंडर्ड बना रखा है। टाइम के लिए स्टैंडर्ड क्या है, एटॉमिक एक क्लॉक वहाँ पे बना रखी है, उस एटॉमिक क्लॉक का जो डिफाइन है वो एक वन सेकंड को डिफाइन करता है। तो बहुत ज्यादा हमें इसकी डिटेल में नहीं जाना है। यहाँ पे भी आपको कुछ कुछ चीजें ऐसी दे रखी हैं जो टाइम को रिलेट करती हैं कंपेरेटिवली, आप इसे पढ़ लीजिएगा, जितना समझ में आता है ठीक है, अदरवाइज कोई बात नहीं, चलेगा। एज ऑफ यूनिवर्स यहाँ पे आपको दे रखा है, देखिए ten power seventeen seconds. Egyptian pyramid इतने पुराने हैं, life of a human being इतना है, ये सारी चीजें आपको यहाँ पे गिवन है, सारी सेकंड्स में दी हुई है। ओके, चलिए तो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एरर्स की। अब मेजरमेंट तो आपने कर लिया, अब उस मेजरमेंट में कुछ एरर्स भी तो हो सकती हैं। एरर्स किस टाइप से हो सकती हैं? या तो जो मेजर कर रहा है उसी ने थोड़ा सा मेजर गलत कर लिया। मान लीजिए अपन एक बहुत बेसिक से बात करते हैं कि स्केल आपके पास है, आप एक डिस्टेंस, एक लाइन आपने खींची हुई, उसकी लेंथ आप मेजर करना चाह रहे हैं उस स्केल से, तो क्या क्या पॉसिबिलिटीज हैं? आपने उस स्केल को उस लाइन के बिल्कुल ठीक साथ में जमा के नहीं रखा, थोड़ा सा टेढ़ा कर दिया तो रीडिंग्स गलत आ जाएँगी। या आपने इसको पढ़ा सही से नहीं, रीडिंग कुछ और कह रही थी, आपने कुछ और लिख दिया तो रीडिंग्स गलत आ जाएँगी। या ये हो सकता है कि बिकॉज ऑफ एटमॉस्फेरिक कंडीशंस उस स्केल की डायमेंशंस चेंज हो गई हो, या उस पेपर पे जिस पे आपने लाइन खींची हुई है उसकी डायमेंशंस थोड़ी चेंज हो गई हो, तो रीडिंग्स गलत आ जाएँगी। या ये हो सकता है कि स्केल जो बनाया गया जो इंस्ट्रूमेंट है वो खुद फॉल्टी हो, तो रीडिंग्स गलत आ जाएँगी। तो जो गलत रीडिंग्स है ना, ये जो डेविएशन है एक्चुअल रीडिंग का ऑब्जर्व्ड रीडिंग से, एक्चुअल मतलब जितनी लाइन एक्चुअली आनी चाहिए थी और जितनी आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, जितनी आप अपनी रीडिंग ले रहे हैं, इसका जो डेविएशन है इसे कहते हैं एरर। ठीक है, दिस इज एरर। अब जो भी कैलकुलेशन इसमें करते हैं उसमें एरर आना बिल्कुल स्वाभाविक है और आती ही है। ऐसा पॉसिबल नहीं है कि आप बिल्कुल एग्जैक्ट इंस्ट्रूमेंट पे बना दीजिए एक एक्सपेरिमेंट के लिए, this is not possible. Error हमेशा वहाँ पे होंगी। हाँ, हम एरर को कम जरूर कर सकते हैं, एरर को मिनिमाइज करने की हम कोशिश जरूर करते हैं, लेकिन एरर होगी जरूर। तो एरर देखने के लिए दो चीजें यहाँ देखी जाती हैं, एक टर्म होती है एक्यूरेसी और एक होती है प्रिसीजन। ये दो अलग-अलग बातें हैं जो कई बार सेम, अ, सेंस में यूज की जाती हैं, लेकिन विच इज रॉन्ग। दो अलग-अलग बातें हैं ये, एक्यूरेसी एंड प्रिसीजन। ये क्या क्या है इसको समझने का एक बड़ा आसान सा तरीका है, और वो तरीका क्या है, अ, तरीका अपन लेते हैं ये, दिस इज द मेथड। आपने वो देखा है, एक गेम देखा हुआ है ना आपने, जिसमें, अ, बो एंड एरो सामने टारगेट है, टारगेट पे आप प्रैक्टिस कर रहे हैं बो एंड एरो से, ठीक है, या गन शूटिंग मान लीजिए, आप गन शूटिंग कर रहे हैं, सामने टारगेट है, तो आप मान सकते हैं कि दिस इज अ टारगेट।
ये टारगेट्स हैं, ठीक है। एक बार जब आपने फायर किया तो ये है प्रिसाइज, ये एक्यूरेट होना चाहिए कि भाई यहाँ पे अगर लगेगा तो इसे बोलेंगे एक्यूरेट है। ये इसकी बिल्कुल ठीक मिड वाली वैल्यू है जहाँ पे आपका टारगेट लगना चाहिए। सो, अगर यहाँ पे आप टारगेट करते हैं तो आपको बोला जाएगा कि this target is accurate target. तो फर्स्ट टाइम आपने जब शूट किया, गन शूट किया, तो मान लीजिए चार बार किया, तो एक यहाँ लगा, एक यहाँ लगा, एक यहाँ लगा, एक यहाँ लगा, तो ये एक्यूरेट तो नहीं है। एक्यूरेट कब होता? जब ये इस पे लगता। So this is not accurate. अच्छा, ये प्रिसाइज भी नहीं है। प्रिसाइज क्या हो गया? प्रिसाइज मतलब आपने चार शूट किए और वो चारों मान लीजिए एक ही जगह लगते या आसपास लगते, जैसे कि सेकंड केस है, ये आपने चार शूट किए और चारों लगभग पास में लगे, मतलब ये रिजल्ट एक्यूरेट तो नहीं था, ये इस पे तो नहीं लगा, बट ये प्रिसाइज था। प्रिसाइज क्यों? आपने जितनी बार शूट किया ना, एक ही जगह पे शूट किया, लगभग लगभग सेम जगह पे आपने शूट किया, तो इसे कहते हैं प्रिसाइज, इसे कहते हैं प्रिसीजन, कि आप जितनी बार वो एक्सपेरिमेंट करें हर बार आपको सेम वैल्यू मिले। This is called as precision. Same value या लगभग same value, this is called as precision. वो एक्यूरेट नहीं है लेकिन प्रिसाइज है। और तीसरा हो सकता है कि आप एक्यूरेट भी करें और प्रिसाइज भी करें, कि आपने चार बार शूट किया, चारों इस एक्यूरेट के आसपास ही लगे और एक ही पोजीशन पे लग रहे हैं, मतलब आसपास ही सब, सब लग रहे हैं, तो ये एक्यूरेट भी था और ये प्रिसाइज भी था। तो ये दो वर्ड्स हैं जिनके बारे में अपने को डिफरेंस समझ में आना चाहिए। एक्यूरेट जो इसकी करेक्ट वैल्यू है उसके कितना पास है, एंड प्रिसाइज जो एक आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं नंबर ऑफ टाइम्स, उसमें हर बार आपके पास रिजल्ट सेम आ रहा है कि नहीं या लगभग पास पास आ रहा है कि नहीं, this is called precise. तो प्रिसाइज होना is not compulsory कि वो करेक्ट होगा ही, this is not, this is not compulsory, ठीक है। तो ये बेसिक डिफरेंस आपको ध्यान रखना है। इसमें कुछ एग्जांपल्स आपको दे रखे हैं, आप पढ़ेंगे बहुत आसानी से आप समझ पाएँगे, बहुत, अ, जनरल एग्जांपल्स हैं, उससे आप इसको समझ पाएँगे कि एक्यूरेसी और प्रिसीजन क्या क्या है। तो इसको थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा, ये चैप्टर पूरा ऐसा है कि आप थोड़ा सा पढ़ेंगे तो आप इसको ज्यादा अच्छे से समझ पाएँगे, ठीक है। एक न्यूमेरिकल एग्जांपल है इसका, वो भी यहाँ पे आपको दे रखा है, आप इसे देखिएगा। ओके, सो अपना जो नेक्स्ट, अ, यहाँ पे आता है, अपन बात करेंगे अब एरर्स की कि किस किस टाइप की एरर्स एक सिस्टम में, एक मेजरमेंट में हो सकती हैं। थ्योरेटिकल पोर्शन है थोड़ा सा, आगे जाके मैथमेटिकल इन्वॉल्व होता है, तो पहले थ्योरेटिकल पोर्शन देख लेते हैं, मैथमेटिकल इसका अपन नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तो आज की जो कुछ डेफिनेशंस हैं उनको देख लेते हैं अपन जल्दी से, एरर्स किस किस टाइप की हो सकती है। तो पहली एरर होती है सिस्टमेटिक एरर।
किसे कहते हैं systematic error? Reproducible inaccuracies that are consistently in the same direction. These occur often due to a problem that persists throughout the experiment. Systematic errors can be instrumental errors. आप एग्जाम्पल से इनको समझ पाएंगे सिस्टमेटिक एरर क्या है। पहली बात इंस्ट्रूमेंटल एरर, कि अगर आपके इंस्ट्रूमेंट में ही दिक्कत है तो वो आप जितनी बार एक्सपेरिमेंट करोगे वो लगातार आपको एरर मिलती रहेगी, तो दिस इज सिस्टमेटिक एरर। किस वजह से आई? इंस्ट्रूमेंट के एरर की वजह से आई। दूसरी सिस्टमेटिक एरर क्या हो सकती है? इम्परफेक्शन इन एक्सपेरिमेंटल टेक्निक और प्रोसीजर, कि आपको मेजर करना है इस तरीके से, आप हमेशा हमेशा मेजर कर रहे हैं इस तरीके से, और हमेशा आप उस टेक्निक को गलत ही यूज कर रहे हो तो आंसर भी गलत ही मिलने वाला है, हमेशा एरर मिलने वाली है। So this can be another. तीसरा पर्सनल एरर, जो इंडिविजुअल परफॉर्म कर रहा है एक्सपेरिमेंट उसको पता ही नहीं है, उसको सेटअप करना ही नहीं आता एक्सपेरिमेंट को, या केयरलेस है, तो लगातार उसमें, आ, एरर्स आएंगे, तो ये भी एक सिस्टमेटिक एरर है। ऐसे ही चौथा क्या हो सकता है? ड्यू टू एक्सटर्नल कॉजेज। भाई जैसे आप टेम्परेचर मेजर करना चाह रहे हो, ह्यूमिडिटी मेजर करना चाह रहे हो, और मान लीजिए, अ, एसी चला रखा है आपने, आप एक्चुअल टेम्परेचर मेजर करना चाह रहे हो बाहर का, और एसी का वजह से यहाँ पे कूलिंग हो रखी है, तो ये एक्सटर्नल कॉजेज हो गए। या आप टेम्परेचर मेजर करना चाहते थे, अचानक से मौसम चेंज हो गया, तो ये एक्सटर्नल कॉजेज हो गए। कुछ भी हो सकते हैं ऐसे कॉजेज। पांचवा हो सकता है लीस्ट काउंट एरर। अभी लीस्ट काउंट क्या है? लीस्ट काउंट मतलब जैसे आपने स्केल अपनी देखी है, उस स्केल पे सेंटीमीटर्स बने हुए होते हैं, उन सेंटीमीटर्स के बीच में मिलीमीटर्स बने हुए होते हैं, दस-दस मिलीमीटर्स यहाँ पे बने हुए होते हैं, ठीक है। तो बेसिकली आप एक स्केल से जो मिनिमम डिस्टेंस मेजर कर सकते हैं ना, वो है 1 मिलीमीटर। उससे छोटी डिस्टेंस आप उस स्केल से मेजर नहीं कर सकते क्योंकि उस पर है ही नहीं, उस पर कोई मार्क ही नहीं है जो 1 मिलीमीटर से छोटा दिखाता हो। तो आप एक स्केल पे 1 मिलीमीटर मेजर कर पाएंगे। तो this is the least count, जो सबसे छोटा आप उस पर काउंट कर सकते हैं उस इंस्ट्रूमेंट पे, इज कॉल्ड लीस्ट काउंट। तो एक स्केल के लिए लीस्ट काउंट इज 1 एमएम। अब लीस्ट काउंट एरर क्या होती है? Smallest value that can be measured by the measuring instrument, ये तो हो गया least count, and the error due to this measurement is least count error. The instrument's resolution hence is cause of this error. Least count error can be produced by using a high precision instrument by for the instrument. जैसे मुझे ये लेंथ अगर मेजर करनी है और मैं स्केल से अगर मेजर कर रहा हूँ, तो मैं मानता हूं कि मान लीजिए ये जो मेरी डिस्टेंस आती है, आप स्केल से मेजर करेंगे 17.6 mm ऐसी मेरे पास डिस्टेंस आ रही है, जबकि इसका जो प्रिसाइज वैल्यू है वो है 17.562 mm ये इसकी प्रिसाइज वैल्यू आनी चाहिए। तो अब मेरे पास एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होना भी तो चाहिए जो कम से कम इस डिजिट के दो या तीन के बाद तक उसको मेजर कर सके। मेरे पास जो है वो तो सिर्फ़ पॉइंट वन तक मेजर कर पा रहा है। तो ये होती है लीस्ट काउंट एरर जिसे कैसे दूर किया जा सकता है। आप हाई प्रिसीजन का इंस्ट्रूमेंट ले आइए, उससे आप मेजर कीजिए तो वो एरर दूर हो जाएगी। तो ये हो गए सिस्टमेटिक एरर्स कुछ। उसके बाद आती है कुछ रैंडम एरर्स जो किसी भी वजह से आ सकती है। और रैंडम एरर्स क्या क्या आ सकती हैं? कुछ अचानक से वेरिएशन आ गए, चांस एरर्स जिसको कहते हैं। कोई अचानक से वेरिएशन आ गए, आप मेजर कर रहे थे, किसी से धक्का लग गया, चांस की बात है, एरर आ गई। या आप मेजर कर रहे थे, आपका ध्यान कहीं और था, आपने कुछ गलत कर लिया। तो ये किस किस वजह से हो सकती हैं? पर्सनल एरर हो सकती हैं। अब इसमें रैंडम एरर्स का नाम इसी वजह से है, रैंडम एरर्स जो किसी फिक्स कॉज की वजह से नहीं है। सिस्टमेटिक एरर्स आपने देखे, बहुत सारे फिक्स कॉजेस थे, किस किस वजह से हो सकती है। रैंडम एरर्स उनके अलावा कोई भी एरर अगर यहाँ आपको मिल गई तो आ जाएगी रैंडम एरर्स में। अब जैसे यहाँ पे आपको दे रखा है कि एक रैंडम एरर का एग्जांपल है कि आपको एक डायमीटर निकालना है, एक वायर का डायमीटर आप मेजर कर रहे हैं, ठीक है। तो आपने बहुत सारी रीडिंग्स ली, बार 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 उस डायमीटर की रीडिंग ली आपने, तो आपके पास बहुत सारी वैल्यूज आ गई। अब आप क्या करेंगे, उसको अर्थमेटिक मीन ले लेंगे उस वैल्यू का, मीन मतलब एवरेज ले लेंगे। तो आपने एवरेज लिया, एवरेज लिया तो जो वैल्यू मिली क्या वो एग्जैक्ट वैल्यू थी? तो अगर हम कम नंबर, मान लीजिए आपको डायमीटर लिया, उसके आपने सिर्फ़ दो बार रीडिंग ली, उन दोनों का एवरेज ले लिया, तो हो सकता है वो आपको एक्यूरेट वैल्यू ना दे। लेकिन वही डायमीटर के आप अगर दस रीडिंग्स लेते हैं और दस रीडिंग के बाद आप एवरेज लेते हैं तो आप ज्यादा चांसेस हैं कि आप एक्यूरेट वैल्यू के नजदीक पहुँच पाएँगे। तो ऐसे सारी एरर्स जो होती हैं वो रैंडम एरर्स में काउंट होती हैं। तीसरी आती है इसकी ग्रॉस एरर। ग्रॉस मतलब total. The error caused by the sheer carelessness of an observer is called gross error. मतलब जो ऑब्जर्वर है उसकी केयरलेसनेस की बात कर रही है यहाँ पे। पहली बात, reading the instrument without setting it properly, अच्छे से सेट नहीं किया इंस्ट्रूमेंट और पढ़ने लग गए, उसकी रीडिंग्स तो गलत आएँगी। रॉन्ग मैनर में ऑब्जर्वेशंस लेना, रॉन्ग ऑब्जर्वेशन रिकॉर्ड कर लेना, लेना था डायमीटर ले ली रेडियस, रॉन्ग वैल्यूज कैलकुलेट करना कैलकुलेशन में, ये सारी जो है वो ऑब्जर्वर की एरर्स हैं। तो इस टाइप से ये सारी एरर्स हैं जिसके यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स भी आपको दे रखे हैं, रैंडम एरर्स के, सिस्टमेटिक एरर्स के, और इनका कैसे आप इनको दूर कर सकते हैं ये बात भी यहाँ पे लिखी गई है। सो, ये पूरा एक थ्योरेटिकल पोर्शन है जो आपको ध्यान रखना है, थोड़ा सा आप इसके बारे में पढ़ लीजिएगा।
अब अपन जो कल से शुरू करेंगे वो बात करेंगे इसके मैथमेटिकल एनालिसिस की, एरर्स के। तो उसमें कौन-कौन सी एरर्स होती हैं और उनको कैसे कैलकुलेट किया जाता है, इस बारे में पूरा बात रहेगी। तो एब्सोल्यूट एरर रहेगी, उसको कैसे कैलकुलेट किया जाएगा। मीन एब्सोल्यूट एरर रहेगी, उसे कैसे कैलकुलेट करेंगे। रिलेटिव एरर रहेगी, उसे कैसे कैलकुलेट करेंगे। सिमिलरली परसेंटेज एरर रहेगी, उसे कैसे कैलकुलेट करेंगे। इस टाइप की कुछ एरर्स हैं जिनके अपन बात यहाँ पे करने वाले हैं, ठीक है। तो I guess आज का पोर्शन आपको कुछ कुछ समझ में आ गया होगा, मेनली थ्योरेटिकल पोर्शन था। तो नोट्स मैं आपको भेज रहा हूँ, आप इसको एक बार गो थ्रू कर लीजिए, जस्ट नजरें मार लेना है, बहुत याद नहीं करना है कुछ इसमें, आपको नजर मार लेना, बस एक बार पढ़ लेना, कॉफी पीते पीते साथ में पढ़ लिया, ऐसा हो गया। बारिश चल रही है बाहर, बढ़िया, ये पढ़ लिया साथ साथ में, ऐसा इसको करना है, याद कुछ नहीं करना है इसमें से। हाँ, वो सेवन फंडामेंटल क्वांटिटीज याद रखनी है और कुछ कुछ बेसिक बेसिक बातें जो मैंने आपको हाईलाइट की हैं वो याद रखनी है, ठीक है। सो I guess आज की क्लास आपको क्लियर है, यस और नो?
Yes, sir.
चलिए बहुत बढ़िया, तो मिलते हैं अपन नेक्स्ट क्लास में, तब तक अपना ध्यान रखिए और पढ़ते रहिए। Bye bye.
Bye, sir. Thank you, sir.
Bye bye.
Bye, sir.